तो हेलो दोस्तो आज हम आपको बताएंगे कि सीलिंग फैन में दोनों तरफ लगे हुए 62 नंबर और 62 नंबर बैरिंग को हम बिना चैनी हथावडे और बिना किसी पूलर की सहयता से कैसे बाहर निकाल सकते हैं तो जादातर मेरे मिस्त्री भाई इस पूलर के द्वारा बैरिंग निकालते हैं लेकिन इसको लगाने में भी बहुत जंजट होता समय है जो लगता है और इसे बार बार ये पूलर है जो स्लिप कर जाता है तो भाईो ये अनोखा जंतर है जिसके द्वारा हम सभी पानी वाली मोटर से लेकर के सीलिंग फैन तक के हैं जो वो बैरिंग एक ही जुगार से निकाल सकते हैं इसको बनाने में मित्रो इसको देखे इस तरफ हमारा जो घाट है इसमें जो रोड चला जाएगा सभी का बैरिंग जो निकाल देगा ताकि आठ हिंच का बैरिंग भी बिलकुल असानी से है जो आठ हिंच वाली शाफ्ट का भी निकल जाए तो धिरे धिरे से टाइट करेंगे बिलकुल अकेले अगर इसमें कौपर वायर भी लगा रहता तो भी हमें इसमें बिलकुल पेपर जढ़ने की दिक्कत नहीं आ सकती बिल्कुल हमारा बिल्कुल असानी से हमारा जो बैरिंग है वो इस तरह है जो असानी से बिल्कुल बाहर आ जाएगा उसके बाद में हमारा ये बासट सो दो नमबर बैरिंग उसके बाद में हमारा नीचे वाला बैरिंग जो बासट सो एक नमबर होता है उसे भी हम इसी तरह बिल्कुल वहीं से हम है जो पूलर को थोड़ा और टाइट करेंगे और हमारा ये 6201 नंबर बेरिंग भी ये इस बेरिंग पे हमने चोट दे रखी थी पहले भी ये निकल नहीं रहा था तो फर्स्ट बार हम इसके द्वारा ये से निकालेंगे तो ये देखें जैसे हम इसको टाइट करेंगे तो हमारा बेरिंग है जो वो धीरे धीरे चलना चालू हो गया है तो हमारा बेरिंग तूट जाएगा इस पूलर को कुछ नहीं होगा क्योंकि बहुत heavy material से बना हुआ है और पूलर की जो यहां से यहां तक लंबाई है वो 8 इंच है और दोनों तरफ है जो लोहे के जो हमने rod लगा रखें और इसकी चुड़ाई है जो 2.5 इंच है और यहां पर हमने एक heavy material की है जो पत्ती लगा रखी और नीचे भी हमें है जो heavy लोहे की है जो प्लेट लगा रखी और जिसमें यह कट दिया गया है तो अगर किसी भाई को यह पूलर चाहिए है नहीं तो आप सबसे अच्छी बात है इसे खुद बना लिजिए अगर नहीं आप बना सकते तो आप नीचे दिये गए फून नंबर पे संपर्क करके इस पूलर को घर पर मगवा सकते हैं तो भाईयों जाते जाते जरूर चैनल को सस्क्राइब कर लीजिए और वीडियो देखने के लिए सभी भाईयों का धन्यवाद थैंक यू